हेलो फिरेंड वेलकम बाइक तू माई यूट्यूब चैनल प्रिंस तोम डिजाइनर दोस्तों आज एक वर नए प्लान हम आपके लिए लेकर आए हैं पस्यमी मुखी मकान का घर का नक्षे देखने को मिलता है थिरी बेडरूम का तो किस तरह से हमने इस प्लान को वास्तियों के लुषा डिजाइन किया है देख सकते हैं आपको वेश्टो फेस मिलता है यानि फरंड से आपका पस्यमी मुखी मकान का यह सुंदर सा बेहतरीन सा हाउस प्लान होने वाले है थिरी बेडरूम का तो किस तरह हमने 24 फिट बाइ 30 फिट का वेश्टो फेसिंग का यहाउस प करने वाले हैं तो दोस्तों वीडियो को इसकितना करें ताकि हम आपको इस प्लान के बारे में पूरी इंफॉर्मेशन दे सकें कि किस तरह से हमने यतने कम जगह में वेश्टो फेसिंग का पस्यमी मुखी मकान यह तयार किया है तो चलते बिन टाइम वेश्टो की जान लेत एक टौायले टौायले टेंड बाث रूम मिलता है जानी न सम्मारो दो ट्वाइल टो बाथ रूमा एक तो हमने बैड रूम के लिए अटेश रखा आ है और हमने एक टो वासरूम आपको देडान के बारे में पूरी इनफर्मेशन दे Colonelे में इंठो का दोड çev it with प्लाइश्टू में इसमें हमारा कितना कॉलम कहां का प्याएगा कॉलम की साइज की आगी वह भी हम आपको बताएंगे तो सबसे पहले अगर हम फरंट से बात करते हैं तो वेश्ट फेस्ट से हमको में इंट्री का डूर मिलता है यहां पर हमारा फॉर्फिट का गेट लग ज होते हैं तो यहां पर आपको बैडरूम मिलता है है इस प्रफिट मिलता है और इसके वेट्रे झाना के लिए प्रण यानि सीटिंग के लिए तो इस सीटिंग हॉल की अगर हम साइज की बात करते हैं तो इस सीटिंग हॉल की हमको साइज मिलती है आपको मिलती है यह वाली सेवन फिट सिक्स इंच नहीं एलेवन फिट आपको यह पूरी साइज मिलती है एलेवन फिट यानि यहां से लेके यहां तो 11 फिट बाई 15 फिट में यहाँ पर हमारा काफी बड़ा इस पेस में सिटिंग हॉल है और इसी सिटिंग हॉल में एक तरफ से हमने इस्टवे भी डिजाइन किए देख सकते हैं यहाँ से हम अपनी सीडी पर चड़ते हैं यहाँ पर हमको लैंडिंग मिलती है इस लेंडिंग को भी हमने इस अरीके से दो पार्टों में डिवाइड कर दिया है फिर उसके बाद दोस्तों इधर से होते हुए हमको दूसरी लेंडिंग मिलती है तो इस लेंडिंग को भी हमने दो पार्टों में डिवाइड कर दिया है और इसी इस्टेर की नीचे यहाँ पर आप अपना सिटिंग के लिए सोफा बगारे लगा सकते हैं उसके बाद फिर फ्रेंड और इसी सिटिंग हॉल ते अगर हम सबसे पहले इस वाले डोर की बात करते हैं तो यहाँ पर आपको देखने को मिलता है किचेन के लिए पर इस वीन्टिलेशन के लिए हमने यहाँ पर फ्रेंड आपन सी वाले डोर की सबसे पहले तो हमको सबसे मिलता है तो यहां पर काफी बड़े स्पेस में हमको अटेश्ट वाल इटेंड बाथरूम मिलता है और इसके भी विंडो भी रखी है ताकि हमारे इस वाश्रूम का अच्छा सा विंडोलेशन होता रहे उसके बाद फिर फिर इसी सीटिंग हॉल से बात करते हैं अगर हम सबसे पहले इस वाले डोर की बात करते हैं तो यहां पर आपको मिलता है बेडरूम सेकंड बेडरूम यह जो मिलता है इसकी आपको जो साइज मिलती है यह मिलती है 11 feet 9 inch आपको सामने वाली साइज मिलती है 11 feet 9 inch आपको यह सामने वाली साइज मिलती है और 11 feet यहाँ पर आपको इसकी लेंथ मिलती है तो काफी बले space में यहाँ पर आपका bedroom है और इस bedroom के ventilation के लिए हमने देख सकते हैं यहाँ पर एक window भी रखी है ताकि बेडरूम का हमारा अच्छा सा विन्टी लेशन होता रहे उसके बाद फिर फिरेंड इसी सीटिंग हॉल से अगर हम लाश्ट डोर इस वाले डोर की बात करते हैं तो इस से होते हुआ पहुंचते हैं आप अपने इस वाले बेडरूम में तो यह वाला हमारा जो बेडरूम है इसकी आपको यह हमारा माश्टर बेडरूम है क्योंकि इसमें हमने एक अटेश्ट वाले टेंडो बातरूम इस बेडरूम में भी रखा है तो यह हमारा माश्टर बेडरूम आप इसको बोल सकते हैं इस बेडरूम की आपको जो साइज मिलती है यह आपको 11 फिट बाई 11 फिट में यह वाला बेडरूम मिलता है 11 फिट सामने वाली साइज है और 11 फिट भी आपको इसके लिन्थ मिलती है तो 11 फिट बाई 11 फिट में यहां पर हमारा माश्टर बेडरूम है और इस बेडरूम के वेंटिलेशन के लिए यहां पर हमने व हमने एक विनटरू भी रखी है ताकि इस बेडरोम का हमारा अच्छा से विनटरू बाथ्रूम में एक और रखा था तो इस वाले वाश्रूम की हम साइज ही बात करते हैं तो यह हमारा 3 feet by 7 feet में यह वाश रूम मिलता है और 7 feet हमको यह सामने वाली साइज मिलती है तो यहाँ पर हमारा कुछ इस तरीके से वाश रूम और इसके भी विंटिलेशन के लिए हमने यहाँ पर एक विंडो भी रखी है ताकि इस वाले वाश रूम का भी हमारा अच्छा से वि दोस्तों इसमें हमारा क्या था कि फृरंटो एक बेडरूम था गालिया हमारा कीचिन है और यहाँ पर हमारा सिटिंग हॉल है उसके पीछे हमारा दो बेडरूम में बेहतरीन सा यह आपका 720 स्क्वाइफिड में कम जगा में 3 बेडरूम का हाउस प्लान देखने को मिलता है अब हम इसमें कॉलम की बात कर लेदे हैं कि इसमें हमरा कितना कॉलम कहा कहा पे आएगा वो भी हम आपको बता देते हैं और कॉलम की साइज क्या होगी चो चलते हैं जान लेते हैं तो सबसे पहले दोस्तों हमारा यहां एक कॉलम आएगा वन और यहां पर टू इसके सामने यहां पर थिरी इसके सामने यहां पर फोर यहां पर आएगा फाइफ इसके बाद यहां पर आएगा सिक्स यहां पर आएगा सेविन यह हो गया एट यहां पर दे सकते हैं यहां पर आपना दे करके यहां दे सकते हैं चुकि हमारा साथी फीट है यह और यहां पर हमारा आएगा यहां पर उसके सामने यहां पर आएगा और इसमें दोस्तों हमारे जितना भी कॉलम है यह सारा हमारे 9 इंच बाई 9 इंच का सारा क 14 तो दोस्तों यहां पर हमारे टोटल कोलम हो गया 14 कोलम हो गया और हमारे सबस्क्राइब। नए हैं तो हमारे चानल को सब्सक्राइब करके बिल आइकन को भी प्रिस कर दे क्योंकि दोस्तों हम आपके लिए डेली अलग-अलग साइस के अलग-अलग हाउस प्लान लाते रहते हैं थैंक्स पर वोचिंग